ओम शांतिंग आज नौ सितंबर दोहजार चाबैस बाबा के महवक्चे हैं मीठे बच्चे यूग बल से बुरे संस्कारों को परिवर्तन कर स्वयम में अच्छे संस्कार डालो ज्यान और पवित्रता के संस्कार अच्छे संस्कार है प्रश्न है तुम बच्चों का बर्थराइट कौन सा है तुम्हें अभी कौन सी फीलिंग आती है उत्तर है तुम्हारा बर्थराइट है मुक्ती और जीवन मुक्ती तुम्हें अब फीलिंग आती है कि हमें बाप के साथ वापिस घर जाना है तुम जानते हो बाप आए है भक्ती का फल, मुक्ती और जीवन मुक्ती देने। अभी सबको शांतिधाम जाना है, सबको अपने घर का दीदार करना है। धालना के लिए मुख्य सार है पहला, बेहद सुख का वर्षा प्राप्त करने के लिए मंसा वाचा कर्मणा पवित्र जरूर बनना है, अच्छी संसकार योगबल से धारन करने है, अपने को गुणवान बनाना है, दूसरा, सदाखुशी में रहने के लिए बाप जो रोस गुए गुए बातें सुनाते हैं, उन्हें सुनना और दूसरों को सुनाना है, किसी भी बात में मूँचना नहीं है, योक्ती से उत्तर देना है, लज्जा नहीं करनी है, वर्दान है सुक्स्वरूपबन हर आत्मा को सुखदेने वाले मास्टर सुखदाता भवल, जो बच्चे सदा यथार्थ कर्म करते हैं, उन्हें कर्म का प्रत्यक्षफल खुशी और शक्ती मिलती है, उनका दिल सदा खुश रहता है, उन्हें संकल्प मात्र भी दुख की लहर नहीं आ सकती, संगम युगी ब्राम्भन अर्थात दुख का नाम निशान नहीं, क्योंकि सुखदाता के बच्चे है, ऐसे सुखदाता के बच्चे स्वयम भी मास्टर सुखदाता होंगे, वे हर आत्मा को सदा सुख देंगे, वे कभी नदुख देंगे, नदुख लेंगे, स्लोगन है, मास्टर दाता बन, सहयोग, सनहे और सहानुभूती देना, यही रहम दिल आत्मा की निशानी है, आम शाते आम झाल